नाराज तो नहीं थे तेरे जाने से हम, नाराज तो नहीं थे तेरे जाने से हम, मगर हैरान जरूर थे कि तुमने मुड़कर भी नहीं देखा। तो कोई आए कोई जाए, बस अपने फ्यूचर पे ध्यान दें, ठीक है। सब मोह माया है, क्या लेकर आए थे क्या लेकर जाना है। नमस्कार, मैं जय आपका wecrackexam पे स्वागत करता हूं। तो चलिए फिजिक्स का आगे टॉपिक शुरू करते हैं। आज हम pressure के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। Pressure को ही हम एक तरह से Thrust भी बोल सकते हैं, ठीक। तो शुरू करते हैं Pressure. देखिए Pressure क्या होता है। Pressure is the force. क्या एक फोर्स होती है जो कि परपेंडिकुलरली लगाई जाती है किसी भी एक यूनिट एरिया पर। ध्यान रखिए, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है ये चीज कि किसी भी एक यूनिट एरिया पर जो है जितनी फोर्स लगाई जाएगी उसे हम Pressure बोलेंगे। अगर हम बात करें Pressure के फॉर्मूले की, तो देखिए जो Pressure का फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, फोर्स अपॉन एरिया, ठीक है। जो Pressure का फॉर्मूला होता है वो होता है pressure is equal to force upon area. यानी कि भाई मैंने क्या बताया अभी डेफिनेशन में कि एक तरह की फोर्स होती है जो कि परपेंडिकुलरली लगाई जाती है, यानी परपेंडिकुलर यानी जैसे कि एक सरफेस है और उसके ये परपेंडिकुलर हो गया, ठीक है। जब भी कोई दो चीज 90 डिग्री का एंगल बनाएंगे तो उसे हम परपेंडिकुलर बोलेंगे, ठीक है। तो ये फोर्स जब लगाई जाएगी किसी भी एक यूनिट एरिया पर, ठीक है, और वो किसी भी ऑब्जेक्ट के, ठीक है, वो किसी भी ऑब्जेक्ट का एक जो है एक यूनिट एरिया हो सकता है, तो उसे हम Pressure बोलेंगे। Pressure का फॉर्मूला बता दिया, फोर्स अपॉन एरिया। अब बात करते हैं जो Pressure होता है ना वो डिपेंड करता है किन किन दो फैक्टर्स पर। नंबर एक, जो फोर्स अप्लाई, यानी कितनी फोर्स उस पर अप्लाई की जाएगी, इस पर डिपेंड करेगा। दूसरा क्या डिपेंड करेगा कि जो एरिया होगा, कि कितने एरिया में वो फोर्स लगाई जाएगी, ठीक है। तो देखिए जो Pressure होता है वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है एरिया की, ठीक है। जो Pressure होगा वो इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगा एरिया के। ए हो गया एरिया और ये हो गया Pressure. तो देखिए जो Pressure होता है, क्या जो Pressure हो, होगा वो जो है कम लगेगा जब एरिया ज्यादा होगा। तो देखिए इसका मतलब क्या हो गया, Pressure बढ़ेगा तो एरिया घटेगा, या फिर एरिया बढ़ जाएगा तो Pressure घट जाएगा। तो ये इनवर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं, यानी lesser the area higher the pressure, ठीक है। जितना एरिया कम होगा Pressure भी उतना ज्यादा लगेगा उस चीज पर। जैसे कि हम एग्जांपल ले एक नाइफ का, नाइफ जो है आसानी से क्यों काट देता है, क्योंकि वो जो है शार्प होता है, और वो जो है एरिया में जब हम ऐसे रखते हैं तो एरिया में कम होता है वो, उसकी जो शार्पनेस की वजह से वो जो है, एक मान लीजिए हमें सेब काटनी है तो वो कम एरिया लेगा, ठीक है, जहाँ पे भी हम रखेंगे, तो इस वजह से जो है उस पर ज़्यादा pressure लगेगा, जिसकी वजह से वो एप्पल कट जाती है। तो ध्यान रखिए ये इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होते हैं। चलिए आगे बात करते हैं Thrust की। देखिए Thrust भी क्या होती है, एक फोर्स होती है जो कि लगाई जाती है किसी भी बॉडी पर, ठीक है, परपेंडिकुलर टू इट्स सरफेस। वो एक यूनिट एरिया पर लगाई जाती है, ये एक सरफेस पर लगाई जाती है। जो इसका फॉर्मूला होता है वो देखिए, हम pressure का दूसरा फॉर्मूला क्या बोलते हैं, Thrust अपॉन एरिया। यानी यहाँ से अगर हम Thrust का फॉर्मूला निकालें तो क्या होगा, thrust is equal to pressure into area. तो वो जो है Thrust का फॉर्मूला हो जाएगा। अगर बात करें इसकी SI unit की, SI unit किसकी, Thrust की, तो देखिए इसको बोलते हैं हम न्यूटन। जो इसकी यूनिट होगी, SI unit होगी Thrust की, उसको बोलेंगे न्यूटन। और जो SI unit होगी किसकी, Pressure की, वो होगी पास्कल, ठीक है। Thrust की न्यूटन, Pressure की पास्कल, या फिर हम इसे जो है ये भी बोल सकते हैं न्यूटन, न्यूटन पर मीटर स्क्वायर, बात एक ही है, ठीक है। या तो पास्कल बोले या न्यूटन पर मीटर स्क्वायर बोले, बात एक ही है। ये दोनों SI unit जो है Pressure की है और Thrust की जो है क्या है, न्यूटन। आगे बात कर लेते हैं इसके कुछ एक Examples की। देखिए जो हमारे स्कूल बैग्स थे, जब हम स्कूल में जाते थे तो हमारे स्कूल बैग्स की जो स्ट्रिप होती थी वो ज़्यादा चौड़ी होती थी। वो किस लिए होती थी, ताकि वो जो चौड़ी होने की वजह यही थी कि एरिया ज़्यादा हो जाएगा, जिससे कि Pressure जो है कम लगेगा। क्योंकि मैंने पहले बताया था lesser the area higher the pressure, या फिर higher the area lesser the pressure. तो एरिया ज़्यादा हो गया, इसी वजह से Pressure कम लगा। जब मैं खड़ा हूँ ग्राउंड पे तो जो है Pressure ज़्यादा लग रहा है एज कंपेयर टू द जब मैं चलता हूँ, क्योंकि अब मेरे जो है दोनों पैर ज़मीन पर हैं और जब मैं चलूँगा तो जो है मेरा एक पैर ज़मीन पर होगा, जिसकी वजह से जो है एरिया कम हो गया और Pressure जो है ज़्यादा लगेगा। आया समझ? या फिर हम और एग्जांपल ले सकते हैं, जैसे कि जो ट्रैक्टर के टायर होते हैं वो चौड़े क्यों होते हैं, ताकि वो जो है उनका एरिया ज़्यादा हो जाए और वो ग्राउंड में जो है नीचे न दब जाएं। इसी वजह से जब हम ट्रैक्टर खेत में चलाते हैं तो वो इसी वजह से नहीं दबते वहाँ पे, ताकि उनका जो है टायर का एरिया ज़्यादा हो जाएगा और वो जो है Pressure कम लगेगा। आया समझ Pressure और Thrust क्या होता है? तो चलिए फिर आज की क्लास में इतना ही करते हैं। अगली क्लास में हम जो है आर्किमिडीज प्रिंसिपल पढ़ेंगे। तो अगर आपको हमारी क्लास अच्छी लगे तो उसे शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।